नमस्कार दोस्तों, आज मैंने बनाया, बना रही हूँ मैं मंचूरियन, veg Manchurian. और इसमें मैंने कैबेज लिया है। कैबेज मैंने वन कप लिया है, फाइन चॉप किया इसको। और फाइन चॉप मैंने कैरे, ये कलीफ्लावर लिया है, आप चाहें तो इसे ग्रेट कर लें। कैरेट लिया है मैंने, ग्रेट किया हुआ है। ये मैंने लिया है वन फोर्थ कप से थोड़ा ज़्यादा लिया है मैंने, मतलब हाफ कप भी ले सकते हैं। कैरेट तो बहुत अच्छा ही लगता है। और चिल्ली, ग्रीन चिल्ली, ये भी fine chop, ginger fine chop किया हुआ है। तो ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। गार्लिक लिया है, फाइन चॉप किया है। तो जब भी वे मंचूरियन बनाते हैं तो इनमें सब्जियां जो है बिल्कुल फाइन चॉप होनी चाहिए। या फिर आपके पास चॉपर है, आप सारी सब्जियों को डालें, उसमें चॉप कर लें, तो सब सब्जियां एक साथ चॉप हो जाती हैं। और ये डाल दिया मैंने cornflour one table spoon. One table spoon मैंने मैदा ले लिया है। अब यहाँ पे मैं मसाले ले लूँगी, तो सॉल्ट लिया मैंने और ये रेड चिल्ली पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं मसाले। किचन किंग मसाला हाफ टी स्पून रखा है मैंने, जीरा पाउडर। अब यहाँ पे देखिए मैं इसमें Suhana का मसाला डालूँगी। Suhana masala ये ऑल, ये मतलब प्रॉपर जो है वेज, जो भी आपका गोभी मंचूरियन बनाना है आपको, veg Manchurian बनाना है आपको, तो आप Suhana का मसाला लें, उसमें दो पैकेट निकलते हैं। और यहाँ पे तो मैंने थोड़ा सा इसको तीखा रखने के लिए मैंने इसमें अपने घर के मसाले ऐड किए हैं। उसमें आप कोई मसाला ऐड मत कीजिए। जो इसमें दो पैकेट हैं, एक पैकेट जो वेज के अंदर डाला जाता है, दूसरा पैकेट है जिससे ग्रेवी बनाई जाती है। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने ये एक पैकेट खोला जो कि मसाला वेज के अंदर डलता है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा आधा ही डालूँगी। तो अगर आपने घर के मसाले नहीं डालने हैं तो आप पूरा मसाला इसमें सब्जियों में डाल सकते हैं। और ये जो है Suhana का जो मसाला होता है मंचूरियन का, बहुत यमी होता है, बहुत मतलब इसका टेस्ट और बढ़ा देता है वो मंचूरियन का। तो अभी मैं इसको मिक्स कर लूँगी और देखूँगी बाइंड करके कि बॉल हमारी बाइंड हो रही है कि नहीं, और फिर मैं इसको फ्राई करूँगी। तो जब भी देखिए हमारे पास काफ़ी सारी सब्जियां हैं, इसको जब हम फ्राई करेंगे तो ऑयल को गरम कर लें और फिर मीडियम फ्लेम करें, ठीक है, और फिर उसे गोल्डन फ्राई करना रहता है। तो मैं अभी इनको फ्राई कर लेती हूँ क्योंकि बॉल हमारी अच्छे से बाइंड हो रही हैं।
अगर नहीं हो रही हैं बाइंड आपको तो बिखर जा रही हैं तो समझो कि इसमें हम आपको मैदा या फिर कॉर्नफ्लोर और ऐड करना है। तो मैं अभी इन्हें फ्राई कर लूँगी, गोल्डन फ्राई करूँगी। अब इसके लिए जब हम ग्रेवी बनाते हैं, ग्रेवी के लिए मुझे अब मैंने प्रॉपर पूरा Suhana का मसाला लेना है, मैंने वही डालूँगी इसमें। तो ये देखिए बॉल भी हमारी अच्छा फ्राई हो गई हैं, गोल्डन फ्राई है। अब यहाँ पे देखिए बहुत लोग होते हैं ना कि अरे जो मंचूरियन बनानी है, अरे उसमें ये सॉस डलेगा, वो सॉस डलेगा, तो आप किसी भी सॉस को मत रखिए, आप Suhana का मसाला लाइए और उससे आप अपना मंचूरियन बना लीजिए। अब ये देखिए सेकंड पाउडर जो था इसके अंदर, इस ये हमने ले लिया है टू टेबल स्पून, और मैं इसमें पानी ऐड करके इसका पेस्ट तैयार कर लूँगी पहले। तो ये अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अब इसमें देखिए <clears throat> इसमें चाहे तो आप कोई भी सॉस यूज ना कीजिए, तभी भी <clears throat> जो ग्रेवी जो पेस्ट तैयार हुआ है बहुत यम्मी है ये। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑयल ले लेती हूँ, आपको कम ज़्यादा ले सकते हैं, नहीं आपको अगर नहीं भी पसंद है तो आप इसी पेस्ट में डालें और पानी उबालें और अपना मंचूरियन डाल दें। तो मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है और डाल दिया गार्लिक। तो गार्लिक जो है चाइनीज़ जो डिश होती हैं उनमें गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डाल दूँगी अपना Suhana masala का पेस्ट। तो मैं अभी आधा डाली हूँ, देख लेती हूँ मुझे कितना इसका ग्रेवी रखना है। और ये हमने डाल दिया इसमें टमाटर सॉस, ये ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो आप Suhana masala से ही आप इसकी ग्रेवी तैयार कर लें। और देखिए मसाला मिक्स कर लिया हमने अच्छे से, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए बिल्कुल भी। और थोड़ा सा मैं इसको बॉईल कर लूँगी और फिर मिक्स कर देंगे अपना मंचूरियन बॉल्स। तो इसमें ये थोड़ा सा ग्रेवी हमने इसमें रखनी है मंचूरियन में, जो कि बहुत यम्मी लगती है, जैसे हमें सूप का टेस्ट इसमें जाता है।
तो आप अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस ज़रूर कीजिएगा जिससे मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिले। धन्यवाद।